हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand Gk very easy tricks में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand R O A R O solve paper part two के बारे में। इससे पहले हमने आर ओ ए आर ओ जो 2017 में सॉल्व पेपर हुआ था यूके ट्रिपल एस से, उसके 50 प्रश्न डिस्कस किए थे। तो आज की इस वीडियो में हम उससे आगे के 50 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। आपके आने वाले एग्जाम्स R O A R O के लिए आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। इसी प्रकार का पेपर फिर से यूकेपीएससी के द्वारा कराया जाएगा। तो आगे हम प्रश्नों को आगे बढ़ते हुए चलते हैं और इस वीडियो में कुछ भी मिस्टेक्स हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि उसमें जल्द से जल्द सुधार हो सके। तो इक्यावनवां प्रश्न दोस्तों हमारा कि सुंदरवन डेल्टा कौन से पेड़ के लिए प्रसिद्ध है? तो सुंदरवन डेल्टा सुंदरी के पेड़ के लिए प्रसिद्ध है। अब हमें पता है दोस्तों कि सुंदरवन डेल्टा जो है वो अब भारत का ही नहीं बल्कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, जो कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाता है। और यह जो है मैंग्रोव वन से ढका हुआ है और सुंदरी के पेड़ों के लिए यह प्रसिद्ध है। इसी के कारण इसका नाम सुंदरवन भी पड़ा है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और यह जो डेल्टा के किनारे मतलब समुद्र के किनारे जो नमकी मतलब नमकदार पानी होता है उसमें यह पेड़ पाए जाते हैं। ठीक है, अगला जो हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन से ज्वालामुखी सतही प्लेट के मध्य घटित होते हैं? तो इनमें से दोस्तों करकोटोवा ज्वालामुखी जो होता है वह क्या होता है, सतही प्लेट के मध्य से होता है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर अधिकतर निरंतर परमाफ्रास्ट पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? तो पृथ्वी पर अधिकतर निरंतर परमाफ्रास्ट पाए जाते हैं दोस्तों अंटार्कटिका में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। ठीक है, तो अब बात करते हैं हम कि जो ये परमाफ्रोस्ट या परमाफ्रास्ट होते हैं यह होते क्या हैं। तो परमाफ्रास्ट दोस्तों ऐसे स्थल को कहा जाता है जिसमें मिट्टी लगातार कम से कम दो वर्ष तक पानी जमने के तापमान से कम तापमान पर रही हो, यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर जहाँ पर हमारी मिट्टी रही हो उसे हम जानते हैं परमाफ्रोस्ट नाम से। ठीक है, तो ये जो परमाफ्रोस्ट अधिकतर पाए जाते हैं कहाँ पाए जाते हैं, अंटार्कटिका में पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ का जो टेम्परेचर होता है बहुत कम, जीरो डिग्री सेल्सियस से बहुत कम होता है। ठीक है, अगला हमारा चौवनवां प्रश्न है कि न्यूनतम वृद्धि वाला बायोम कौन सा है? तो न्यूनतम वृद्धि वाला बायोम है हमारा टुंड्रा बायोम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, मतलब पौधों से रिलेटेड है, जीव विज्ञान का प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि जेरोफाटिक वनस्पति अधिकतर पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है जेरोफाटिक वनस्पति? तो जेरोफाटिक वनस्पति इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि घास के मैदान एवं मरुस्थलों में पाई जाती है जेरोफाटिक वनस्पति। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा बायोम प्रायः मरुस्थलीकरण का उदाहरण है? तो इसमें से मरुस्थलीकरण का उदाहरण कौन सा है हमें यह बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पर्वत जो है इसमें मरुस्थलीकरण का एक उदाहरण है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा बायो के क्वेश्चंस हैं, या देख लीजिएगा आप इनको डिटेल में, ज़्यादा मुझे भी नहीं पता है इनके बारे में।
वैसे जहाँ तक है कि बायोम या फिर जीवोम धरती या समुद्र के ऐसे बड़े भाग को कहा जाता है जहाँ पर मतलब सभी की अनु उपस्थिति पाई जाती है, मतलब जीव, मौसम आदि की उपस्थिति पाई जाती है, उसे ही बायोम कहते हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है सत्तावनवा कि दक्षिण पूर्व एशिया में ग्रीष्मकालीन मानसून के दौरान क्या होता है? तो दक्षिण पूर्व एशिया में ग्रीष्मकालीन मानसून के दौरान हवाएं हिंद महासागर से एशिया महाद्वीप की ओर प्रवाहित होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। और इसी के कारण हिंद महासागर में नमी लाई जाती है और यहाँ पर वर्षा होती है। तो ग्रीष्मकालीन मानसून दक्षिण पूर्व एशिया में क्या होता है, हिंद महासागर से एशिया महाद्वीप की ओर प्रवाहित होती है। अगला हमारा प्रश्न है, मानव का परमाफ्रॉस्ट पर प्रभाव सम्मिलित रहता है। तो मानव का परमाफ्रॉस्ट पर प्रभाव सम्मिलित रहता है तापीय अपरदन को प्रेरित करना, ठीक है। किससे? तापीय अपरदन को प्रेरित करना मानव का परमाफ्रॉस्ट का व्यापक प्रभाव है। अगला हमारा प्रश्न है उनसठवां की बोरियल वन पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति संसाधन है क्या है? तो बोरियल वन पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है हमारा वन्य उत्पाद। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब दोस्तों जो बोरियल विश्व के उत्तरी क्षेत्रों का एक बायोम है जिसमें चीड़, स्प्रूस, लार्च आदि कोणधारी वृक्ष या वन पाए जाते हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से बोरियम या टैगा वन विश्व का सबसे बड़ा बायोम है, ठीक है। वन्य उत्पाद सबसे बड़ा बायोम है यहाँ का, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा कि विश्व में कौन सा भू संतुलन का उदाहरण है, यानी कि भू संतुलन का उदाहरण कौन सा है? तो मिसिसिपी मुहाने का संकुचन, ऑप्शन सी इसका राइट है। यह क्या है? भू संतुलन का उदाहरण है, यानी कि भू संतुलन यानी कि भूमि जो हमारी भूपर्पटी होती है उसके नीचे जो भी जिस पर वो टिकी हुई रहती है उसे हम भू संकलन भू संतुलन से कहते हैं। और मिसिसिपी मुहाने का संकुचन इसका एक उदाहरण है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, वी भी हमारी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है, जबकि C, Oracle, Java, C C plus और साथ ही साथ फोर्ट्रॉन, ये सभी क्या होती है हमारी प्रोग्रामिंग भाषाएं होती हैं। अगला हमारा प्रश्न है बासठवां कि मेमोरी और ए एल यू के मध्य डाटा ट्रांसफर का अंतरण करती है, डाटा का अंतरण कौन करता है? तो इसका जो राइट आंसर दिया गया है वो है कंट्रोल यूनिट, ठीक है। थोड़ा सा कंफ्यूजन है दोस्तों, प्लीज़ क्लियर करिएगा इसको, शायद रैम भी हो सकता है इसका, क्योंकि पूछा गया कि मेमोरी और ए एल यू के मध्य डाटा ट्रांसफ़र कौन करता है, तो कंट्रोल यूनिट ही करना चाहिए, क्योंकि मेमोरी रैम तो डाटा को सेव करती है, तो कंट्रोल यूनिट ही होगा। ऑप्शन सी इसका राइट होगा। अगला प्रश्न है तिरसठवां की निम्न में से किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? तो सीपीयू को कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। अभी माइक्रो प्रोसेसर ये सभी चीज़ें क्या होती है, सीपीयू का ही दूसरा नाम हमारा माइक्रो प्रोसेसर भी रहता है, ठीक है, और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला प्रश्न है कि टीसीपी का अर्थ क्या है? तो टीसीपी होता है हमारा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो इसका बी ऑप्शन सही है। टीसीपी क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो आपको कंप्यूटर के भी दस प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे, तो आप उसकी भी अच्छी तरीके से तैयारियां कर लीजिएगा। अगला हमारा प्रश्न है पैंसठवां कि एच टी एम एल का एक उदाहरण है, मतलब एच टी एम एल किसका उदाहरण है? तो फाइल एक्सटेंशन का एक उदाहरण है हमारा एच टी एम एल। अब एच टी एम एल की अगर फुल फॉर्म की बात की जाए तो नोट कर लीजिएगा, पूछा गया है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसका पूरा नाम है। और यह क्या होता है कि वेब पेज के लिए एक मार्कअप लैंग्वेज होती है। यदि किसी भी डॉक्यूमेंट में, जैसे आप लोगों ने देखा होगा लास्ट में डॉट एच टी एम एल लिखा हुआ आता है, यानी कि वो एक फाइल एक्सटेंशन का टाइप है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि डब्ल्यू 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 पेजेज विकसित होते हैं किसके द्वारा विकसित होते हैं? तो यू आर एल के द्वारा विकसित होते हैं W W W pages. W W के डब्ल्यू क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब क्या होते हैं? यू और world wide web, W W W U world wide web. और यू आर एल का फुल फॉर्म होता है दोस्तों यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर, ठीक है। यू आर एल क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर के द्वारा यह विकसित होते हैं। जैसे कि हम लिखते हैं ना W W dot Uttarakhand government dot in, ठीक है, तो ये पूरा एक यू आर एल के अकॉर्डिंगली आता है, ठीक है। तो यू आर एल के द्वारा वेब पेजेस हमारे क्या होते हैं? विकसित होते हैं। तो इसका बी ऑप्शन सही है, अगला ए ऑप्शन सही है, सॉरी। अगला हमारा प्रश्न है कि एक निब्बल किसके बराबर कितने बिट्स होते हैं? तो एक निब्बल बराबर होते हैं हमारे चार बिट्स, ठीक है। और अगर पूछा जाएगा कि दो निब्बल बराबर कितना होता है, तो दो निब्बल बराबर होता है हमारा एक बाइट, ठीक है, एक बाइट। और एक बाइट बराबर कितना होता है हमारा आठ बिट। तो एक निब्बल बराबर पूछा गया तो चार बिट हो जाएगा। अगर दो निब्बल बराबर पूछा जाता होता होता तो आठ बिट बराबर एक बाइट, तो एक बाइट बराबर भी आठ बिट होता है। सबसे छोटी इकाई कौन सी है? बिट है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राउटर किस प्रकार की युक्ति है? तो जो हमारे राउटर होती है दोस्तों, ये एक नेटवर्किंग टाइप के डिवाइसेस है, यानी कि जो विभिन्न जो हमारे कंप्यूटर प्लेटफॉर्म्स होते हैं उसको ऐड करता है या फिर जोड़ने का जो काम करता है उसे हम राउटर कहते हैं, ठीक है। मेनली इंटरनेट इंटरनेट के माध्यम से इसका यूज किया जाता है नेटवर्किंग का, तो ये राउटर कहलाती है। अगला प्रश्न है हमारा, कंप्यूटर वायरस प्रभावित करता है तो किसे? तो सॉफ्टवेयर को प्रभावित करता है। सॉफ्टवेयर यानी कि जिसके बेसिस पे हमारा कंप्यूटर ऑपरेट होता है, कंट्रोल यूनिट, ए एल यू वगैरह वगैरह जो भी होता है सॉफ्टवेयर में आता है, ठीक है। तो वायरस जो होता है ओनली सॉफ्टवेयर को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न है कि किस सातवाहन राजा ने स्वयं एक ब्राह्मण की उपाधि धारण की थी? तो दोस्तों गौतमी पुत्र सातकर्णी ने स्वयं एक ब्राह्मण की उपाधि धारण करी थी। सातवाहन शासक जो थे हमारे गौतमी पुत्र सातकर्णी एकमात्र ऐसे सातवाहन वंश के थे जिन्होंने ब्राह्मण की उपाधि क्या थी दोस्तों धारण की थी, और इन्हें सातवाहन वंश का प्रतापी राजा भी माना जाता है, ठीक है।
अगला हमारा प्रश्न है कि वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ था? तो वैसे वैदिक काल में बलि शब्द का अर्थ होता है दोस्तों कर से था, लेकिन यहाँ पर प्रजा द्वारा दी जाने वाली भेंट ही बलि कहलाती थी, ठीक है। बलि का संबंध किससे था? कर से था, ठीक है। प्रारंभ में दोस्तों बलि एक स्वैच्छिक कर था जो राजा को प्रदान किया जाता था प्रजा के द्वारा भेंट के रूप में, लेकिन बाद बाद में इसे कन मतलब अनिवार्य घोषित कर दिया गया और बाद में इसने कर का रूप धारण कर लिया। तो डी सही है इसका आंसर। अगला प्रश्न है कि कौन से बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो दोस्तों अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। अंगुत्तर निकाय बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा ग्रंथ है जिसमें हमारा सोलह महाजनपदों का मतलब वर्णन मिलता है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि बुलंद दरवाजा किसने बनाया था? तो आप सभी लोगों को पता होगा अकबर ने बनाया था बुलंद दरवाजा। अब अगर पूछा जाए कि बुलंद दरवाजे का निर्माण कब किया गया था दोस्तों, तो अकबर द्वारा 1605 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था, 1605 ईस्वी में। और किस विजय के पश्चात पूछा गया था, पूछा जाएगा तो गुजरात विजय के पश्चात किया गया था अकबर के द्वारा बुलंद दरवाजे का निर्माण। और पूछा जाए कि बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है, तो यह हमारा फतेहपुर सीकरी में स्थित है, ठीक है। कहाँ? फतेहपुर सीकरी में। और यह भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा है। बुलंद दरवाजा अकबर ने 1605 में बनाया था, ठीक है, गुजरात विजय की स्मृति में। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने भारत में सर्वप्रथम इक्ता प्रणाली का प्रारंभ किया था? तो इक्ता प्रणाली का प्रारंभ किया था हमारा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश काफ़ी फेमस है, कुतुब मीनार का कार्य भी इसने पूरा कराया था और इक्ता प्रणाली की शुरुआत भी इसने कराई थी, ठीक है। और इसी के तहत इसने इक्तादारों की नियुक्ति की थी, मतलब अपने राज्य को इसने अलग अलग भागों में विभाजित कर दिया था, सैनिक और राजस्व के क्षेत्र में जो लोग काम करते थे, मतलब इस टाइप से इसने इक्ता प्रणाली का प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है पिछहत्तरवां, भारत में मनसबदारी व्यवस्था किसने प्रारंभ की थी? तो मनसबदारी व्यवस्था हमारी अकबर ने प्रारंभ की थी, सबसे बड़ी व्यवस्था मानी जाती है इतिहास में, तो अकबर के द्वारा प्रारंभ की गई थी। कब की गई थी पूछा जाएगा तो पंद्रह सौ पिछहत्तर ईस्वी में, मतलब कब? पंद्रह सौ पिछहत्तर ईस्वी में, ठीक है। और मुगलकालीन प्रशासन की रीढ़ किसे माना जाता था पूछा जाएगा तो मुगलकालीन प्रशासन की रीढ़ जो होती थी या रीढ़ की हड्डी, वह भी मनसबदारी व्यवस्था को ही माना जाता था। अगला प्रश्न है कि कबीर का पालन पोषण एक मुस्लिम जुलाहे ने किया था जिसका नाम था, क्या था दोस्तों? एक मुस्लिम जुलाहा था नीरू, ठीक है, यानी कि नीरू और नीमा, ठीक है, नीरू और नीमा के द्वारा जो कबीरदास थे उनका पालन पोषण कराया गया था, ठीक है। और जो कबीरदास थे दोस्तों, नीरू और नीमा को बनारस में लहर तारा तालाब के पास में इनको मिले थे और इसके पश्चात इन्होंने इनका पालन पोषण किया था। और कबीर क्या थे, कबीर की अधिकतर उपदेश बीजक में सम्मिलित हैं और इनकी मृत्यु मगहर में हुई थी एट लास्ट वन, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि चौखंबा सिद्धांत के अग्रणी सिद्धांतकार कौन थे? तो चौखंबा सिद्धांत के अग्रणी सिद्धांतकार थे दोस्तों हमारे राम मनोहर लोहिया जी। तो इसका सी ऑप्शन सही है, राम मनोहर लोहिया जी भारत के प्रमुख क्या थे? समाजवादी विचारक थे। इन्होंने समाज का वर्गीकरण चार स्तरों पर किया। इसी कारण चौखंबा सिद्धांत के अग्रगामी सिद्धांतकर के रूप में इनको जाना जाता है। और ये चार स्तंभ इस प्रकार के थे। पहला था हमारा ग्रामीण स्तर पर, दूसरा था हमारा जिला स्तर पर, तीसरा था राज्य स्तर पर और चौथा था हमारा केंद्र स्तर पर। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। अगला प्रश्न है कि वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था हमारा इस्लाम का शुद्धिकरण। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। भारत में दोस्तों जो हमारा वहाबी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था अगर पूछा जाएगा तो वो क्या था? सैयद अहमद बरेलवी ने। तो आप नोट करना चाहते हो कर लीजिएगा, सैयद अहमद बरेलवी ने वहाबी आंदोलन का मतलब नेतृत्व किया था। और यह कब से कब तक हुआ था? मतलब 1830 से लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच बीच यह आंदोलन हुआ था। और वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र कहाँ था अगर यह पूछा जाएगा तो प्रमुख केंद्र था पटना। ठीक है, पटना था। और इन्होंने इस आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद की घोषणा भी करी थी। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस सामाजिक धार्मिक आंदोलन ने दलित वर्ग के संबंध में आवाज़ उठाई थी? तो ये तो आप सभी लोगों को पता होगा कि दलित वर्ग के रूप में आवाज़ किसने उठाई थी, वो उठाई थी सत्यशोधक समाज ने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। और सत्यशोधक समाज की स्थापना कब हुई अगर ये पूछा जाएगा तो 24 सितंबर 1873 में इसकी स्थापना कहाँ की गई थी? पूना में। ठीक है, और इसके संस्थापक कौन थे सत्यशोधक समाज के? तो थे ज्योतिबा फूले जी। काफ़ी बार पूछा गया है सत्यशोधक समाज के संस्थापक ज्योतिबा फूले। और कब हुई थी इसकी स्थापना? 24 सितंबर 1873 को पूना में की गई थी। और इन्होंने दलित वर्ग के संबंध में आवाज़ उठाई थी और ब्राह्मणवादी कर्मकांडों का भी इन्होंने उल्लंघन वो मतलब अपोज किया था, विरोध किया था। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इनसे रिलेटेड। अगला हमारा प्रश्न है अस्सीवां कि दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन के अधिवेशन, अधिवेशन के अधि, अधिवेशन में जोर दिया गया था। तो किसके ऊपर जोर दिया गया था जो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में? तो पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी सबसे पहले। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है कि लाहौर अधिवेशन पूर्ण स्वराज की मांग सबसे पहले कब की गई थी? तो कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में की गई थी। कब? दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में। और इसकी अध्यक्षता किसने करी थी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। तो वो की थी हमारी जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और पूर्ण स्वराज की मांग की थी इस अधिवेशन में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में सर्वप्रथम। और दोस्तों इसी आंदोलन के दौरान यह तय किया गया था कि प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। पूर्ण स्वराज सर्वप्रथम यह कब डिस्कस किया गया था कि 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा? तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में ही किया गया था। इसी के तहत जब हमारा देश आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन संविधान हमारा हमें बताया कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन गया था, लेकिन उसे पूरा लागू कब किया गया था? 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, तो इसी वजह से उसे 26 जनवरी को लागू किया गया था, क्योंकि पहले से ही घोषणा की जा चुकी थी लाहौर अधिवेशन के दौरान की पूर्ण स्वराज के दौरान की स्वतंत्रता दिवस क्या था हमारा छब्बीस सॉरी हाँ स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी को मनाया जाएगा, लेकिन 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस ना मना के गणतंत्र दिवस को मनाया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है 1928 के बारदौली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो गांधी जी के अनुयायियों ने 1928 के बारदौली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। बारदौली सत्याग्रह कब हुआ था? 1928 में हुआ था, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कहाँ हुआ था दोस्तों? गुजरात के सूरत में। तो ये भी आप नोट कर लीजिएगा, गुजरात के सूरत में मेनली बारदौली सत्याग्रह हुआ था, ठीक है। और इसमें मुख्य भूमिका किसने बनाई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसमें मुख्यतः भूमिका निभाई थी, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो लाला हरदयाल जी हमारे गदर पार्टी के संस्थापक थे, आप सभी लोगों को पता होगा। और कब हुई गदर पार्टी की स्थापना? तो 1913 में हुई थी। और कहाँ हुई थी यह भी प्रश्न पूछा जाता है। तो गदर पार्टी की स्थापना संयुक्त राज्य अमेरिका के सेंट फ्रांसिस्को में हुई थी, ठीक है। कहाँ? सेंट फ्रांसिस्को में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? 1913 में। अच्छा पॉइंट है, लाला हरदयाल जी ने करी थी। अगला प्रश्न है कि भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता का प्रणेता किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स मेटकॉफ को भारतीय प्रेस प्रेस की स्वतंत्रता का प्रणेता किसे कहा जाता है, ठीक है। किसे? चार्ल्स मेटकॉफ को, ठीक है। तो अच्छा पॉइंट है। और मतलब समाचार पत्रों के मुक्तिदाता के रूप में भी इनको जाना जाता है, किसे? चार्ल्स मेटकॉफ को, ठीक है। अगला प्रश्न, जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय कांग्रेस के पहली बार अध्यक्ष कब बने थे? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में बने थे, पहली बार कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष थे, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसका राइट है। अगला प्रश्न है, भारत की नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानबे आधारित है किसके ऊपर है? तो उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण तीनों के ऊपर आधारित है भारत की नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानबे। अगला प्रश्न है कि भारत में मानव विकास सूचकांक एच डी आई में समाविष्ट है, क्या क्या है? तो जीवन प्रत्याशा, शैक्षिक उपलब्धि, प्रति व्यक्ति आय, ये सभी क्या है हमारा एच डी आई में है, ठीक है, यानी कि मानव विकास सूचकांक में प्रसारित हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ट्राइसेम क्या है? तो ट्राइसेम का जो दोस्तों मेन उद्देश्य था वह है हमारा ग्रामीण विकास का, ठीक है। ट्राइसेम एक कार्यक्रम है जो कि हमारा ग्रामीण विकास का है। अब इस कार्यक्रम की शुरुआत दोस्तों हमारी हुई थी पंद्रह अगस्त 1979, यानी कि उन्नीस सौ उन्यासी को इसकी स्थापना हुई थी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ हाँ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनासी को इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो पूरा नाम है, अगर पूछा जाता है कि ट्राइसेम यानी कि T R Y S E M, आप इसकी फुल फॉर्म नोट करना चाहते हो तो कर लीजिएगा, T R Y S E M इसकी फुल फॉर्म होती है training rural youth for self employment, ठीक है, training rural youth for self employment, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म थी और 15 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को ये लागू की गई थी, किसके लिए? ग्रामीण विकास के लिए, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न बन जाता है कि भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो एल आई सी की स्थापना किस वर्ष हुई पूछा गया, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1956 में हमारी एलआईसी की स्थापना हुई थी, ठीक है। और एलआईसी का मुख्यालय कहाँ है पूछा जाएगा, तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। अगला प्रश्न है कि भारत की पहली औद्योगिक नीति कब अस्तित्व में आई थी? तो पहली औद्योगिक नीति हमारी अप्रैल 1948 में अस्तित्व में आई थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, ठीक है। और उस समय भारत के उद्योग मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ठीक है, और इनके ही, अ, मतलब टाइम पे आई, आई थी, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, नब्बेवां प्रश्न है कि चौदहवें वित्त आयोग 2015-20 ने भारत के राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? तो वो जो रिपोर्ट उन्होंने प्रस्तुत की थी दोस्तों वो की थी आई थिंक दिसंबर 2014 में, ठीक है। तो 90 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, दिसंबर 2014 में। ये उस टाइम के करंट अफेयर्स से रिलेटेड एक प्रश्न था जो कि पूछा गया था। अगला हमारा प्रश्न है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था विकास कोण का सृजन किसके अधीन किया गया है? तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था विकास कोण का सृजन दोस्तों नाबार्ड के अधीन किया गया है। इसका ऑप्शन बी सही है। आप बात करते हैं कि नाबार्ड का पूरा नाम क्या था, काफ़ी बार पूछा गया है फुल फॉर्म नाबार्ड की, तो आप नोट करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा। National bank for national, national bank for agriculture and rural development, ठीक है। National bank for agriculture and rural development, ये है नाबार्ड की फुल फॉर्म। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1982 में नाबार्ड की स्थापना की गई थी। और किसके, किस समिति की अनुशंसा पर की गई थी? तो शिवरामन समिति की अनुशंसा पर इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है कि राज्य में किस क्षेत्र से अधिकतम कुल घरेलू बचत प्राप्त होती है? मतलब राज्य के किस क्षेत्र, भारत में किसी क्षेत्र से अधिकतम कुल घरेलू बचत प्राप्त होती है, तो कौन से क्षेत्र से होती है? तो घरेलू क्षेत्र से होती है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट होगा, अधिकतम कुल घरेलू बचत घरेलू क्षेत्र से ही प्राप्त होती है। किस वर्ष नीति आयोग अस्तित्व में आया? तो नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। योजना आयोग का अंतर्गत नीति आयोग की स्थापना हुई थी। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नीति आयोग के इस टाइम पे हमारे अध्यक्ष हैं, ठीक है। अब बात आती है नीति, एन I T I, इसकी फुल फॉर्म काफ़ी बार पूछी गई है। तो नीति आयोग की फुल, नीति की फुल फॉर्म होती है national institution for transforming India, ठीक है। क्या? National institution for transforming India, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी अवधि प्रथम पंचवर्षीय योजना की थी? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना हमारी 1951 से 1956 तक थी, ये तो हम सभी लोगों को पता ही है, ठीक है। और इसमें मेल रूप से जो थे हमारे हैरोल्ड डामर पद्धति पर आधारित थी। कौन सी? हैरोल्ड डामर पद्धति पर। काफ़ी बार यह भी पूछा जाता है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कौन सी पद्धति पर आधारित थी, तो हैरोल्ड डामर पद्धति पर, ठीक है। अगला प्रश्न कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की स्थापना कब की गई?
तो राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की स्थापना की गई थी 2006 में, यानी कि 12 जुलाई 2006 को राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की स्थापना की गई थी। मतलब वही मैथमेटिकल कैलकुलेशंस या सांख्यिकी आंकड़ों का संग्रह मतलब संग्रह करने के लिए इसका स्थापना की गई थी। और कौन सी समिति की अनुशंसा पर? तो रंगराजन समिति की अनुशंसा पर इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? रंगराजन। अगर नाबार्ड पूछा जाता तो नाबार्ड तो था शिवरामन समिति की अनुशंसा पर, लेकिन राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की स्थापना किसकी अनुशंसा पर की गई थी? तो रंगराजन समिति की। ठीक है, अगला प्रश्न कि निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा संबंधित है किससे है? निर्धनता का दुष्चक्र अवधारणा संबंधित तो वो है आर नरकसे ने। इन्होंने एक सिद्धांत दिया था जिसमें इन्होंने कहा था कि गरीब और गरीब होते जा रहे हैं, अमीर और गरीब अमीर होते जा रहे हैं, तो निर्धन निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा आर नरकसे ने दी थी। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है सतानवे, निम्न में से कौन सा कार्बन का अपररूप नहीं है? तो बलुआ पत्थर कार्बन का अपररूप नहीं है, जबकि कोयला, ग्रेफाइट और हीरा तीनों हैं। ठीक है, अगला अट्ठानवे प्रश्न है कि भारी जल के क्या है? तो भारी जल दोस्तों क्या है पूछा गया है, तो इसका जो मतलब रासायनिक सूत्र होता है वो तो हमें पता है डी टू होता है, इसे हम कहते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड के नाम से भी इसे जानते हैं। और इसका जो है आंसर सी है, शीतलक और मंदक के रूप में काम करता है ये। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका राइट है, शीतलक और मंडल। तो भारी जल का फॉर्मूला क्या है, कभी कभी पूछा जाता है, डी टू ओ। ठीक है, तो इसका पूरा नाम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। ठीक है, और मंदक और शीतलक दोनों के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि कूलर और मॉडरेटर। अगला प्रश्न है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल हमारा विटामिन सी का पूरा नाम है। ठीक है, ऑप्शन सी। विटामिन सी क्या होता है? खट्टे फल और सब्जियों में हमें मिलता है। और विटामिन बी और विटामिन सी ऐसे विटामिन होते हैं जो कि जल में घुलनशील होते हैं, जबकि विटामिन ए, डी, के, ई वसा में घुलनशील होते हैं। जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? तो बी और सी होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है इनमें से कौन सी धातु चाकू से काटी जा सकती है? तो सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। और कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी धातु को केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है, तो सोडियम को ही केरोसिन में डुबोकर भी रखा जाता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस अप कर लिए हैं पचास जो आर ओ ए आर ओ के SOLVED PAPER में प्रश्न पूछे गए थे प्रीवियस एग्जाम्स में। तो आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर जरूर किया कीजिए। Thank you, thanks for watching इस video, see you next time.